नमस्कार, SPN9NEWS में आपका स्वागत है। हरियाणा में आज नई सरकार का शपथ ग्रहण समारोह है और इस बीच आपको बता दें कि विधायक दल की जब बैठक बुलाई गई तो उस बैठक में केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह मौजूद रहे। राव इंद्रजीत सिंह पिछले लंबे वक्त से सीएम पद की शपथ को लेकर के और सीएम कुर्सी पर अपना दाव ठोकते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की तरफ से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव को ऑब्जर्वर बनाकर चंडीगढ़ भेजा गया। पंचकुला में हुई विधायक दल की बैठक में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने ऐलान कर दिया कि हरियाणा में नायब सिंह सैनी ही अगले मुख्यमंत्री होंगे। ऐसे में राव इंद्रजीत सिंह की निराशा साफ देखने को मिली। तस्वीरें जिस तरीके से सामने निकल कर के आई, विधायक दल का नेता नायब सिंह को चुने जाने पर तमाम नेता एक तरफ शपथ लेते हुए नजर आए तो दूसरी तरफ राव इंद्रजीत सिंह ताली बजाने में भी कोताही बरतते हुए दिखाई दिए। यानी कि साफ तौर पर देखने को मिला कि राव नर यहाँ पर इंद्रजीत सिंह काफ़ी खफा इस फैसले से नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ उनकी बेटी arti rao से जब सवाल पूछा गया कि क्या उनके पिता को सीएम न बनाए जाने से उनके मन में किसी तरीके का मलाल है, तो उन्होंने गोलमोल बात करते हुए कहा कि पार्टी हाईकमान ने जो फैसला लिया है वो हमें स्वीकार है। यानी कि साफ तौर पर देखा जाए तो बीजेपी के इस फैसले से राव इंद्रजीत सिंह परिवार खुश नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि राव इंद्रजीत सिंह ये दावा ठोकते हुए नजर आ रहे थे कि अहिरवाल की ग्यारह सीटें जिस तरीके से महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं, उनमें से भारतीय जनता पार्टी को अहिरवाल के नेता के रूप में यहाँ पर किसी को मुख्यमंत्री बनाना चाहिए और उसमें राव इंद्रजीत सिंह का नाम सबसे ऊपर नजर आता है। अब देखना ये होगा कि आने वाले वक्त में क्या राव इंद्रजीत सिंह कोई बड़ा बागी तेवर अपनाते हुए नजर आएंगे, लेकिन अमित शाह के सामने ही राव इंद्रजीत की जो नाराजगी निकल कर के आई, उससे ये जाहिर होता है कि प्रदेश की सत्ता में बड़ी जिम्मेदारी न मिल पाने के चलते सबसे बड़ा अहिरवाल का राजघराना काफ़ी निराश नजर आ रहा है। अब शपथ ग्रहण समारोह के बाद क्या कोई बड़ा फैसला राव इंद्रजीत सिंह ले सकते हैं, इस पर सबकी नज़रें बनी हुई है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9NEWS।